नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, uttar pradesh की राजनीति से एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। यूपी की 10 सीटों पर नहीं बल्कि 17 सीटों पर उपचुनाव हो सकते हैं। वो 7 सीटें कौन-कौन सी हैं जहां उपचुनाव कराए जा सकते हैं, आखिर इन 7 सीटों पर चुनाव कराने के पीछे की वजह क्या है, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के दौरान 9 ऐसे विधायक थे जो जीतकर लोकसभा पहुंचे हुए हैं। इसके साथ ही कानपुर की सीसामऊ सीट से विधायक थे इरफान सोलंकी, जिनको सजा हो गई, जिसकी वजह से सदस्यता उनकी जा चुकी है। और ये एक सीट और मिला लीजिए तो 10 सीटों पर उपचुनाव होना तय है। लेकिन अब जो खबर निकलकर सामने आ रही है उसके मुताबिक 7 और सीटें ऐसी हैं जिन पर उपचुनाव घोषित किया जा सकता है। दरअसल दोस्तों, फरवरी का महीना आपको याद होगा जब यूपी में 10 सीटों पर राज्यसभा के चुनाव हुए थे। इन चुनावों में भारतीय जनता पार्टी ने 8 और samajwadi party ने 3 उम्मीदवार उतारे थे। मतदान वाले दिन सपा के 7 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की थी। वो 7 विधायक थे पूजा पाल, विनोद चतुर्वेदी, राकेश प्रताप सिंह, राकेश पांडे, अभय सिंह, आशुतोष मौर्य और मनोज पांडे। तो दोस्तों, ये 7 विधायक सपा से बागी हो गए थे। इन सभी विधायकों ने बीजेपी के प्रत्याशियों को वोट दिया था। अब जो अंदर की खबर निकलकर सामने आ रही है दोस्तों, वो समझिए। इनमें से samajwadi party के 2 बागी विधायक राकेश प्रताप सिंह और अभय सिंह दिल्ली पहुंचे और भारतीय जनता पार्टी के मुख्यालय में सुनील बंसल से मुलाकात की है। बस दोस्तों, इस मुलाकात के बाद से ही कयास लगने शुरू हो गए हैं। जो ये 2 बागी विधायक हैं samajwadi party के, उनकी सुनील बंसल से क्या कुछ बातचीत हुई है। इतना ही नहीं दोस्तों, एक और अंदर की खबर निकलकर सामने आ रही है, वो ये कि दोनों बागी नेताओं के साथ यूपी से बीजेपी के राज्यसभा सांसद संजय सेठ भी मौजूद थे। इस मुलाकात के बाद दोस्तों ये बात कही जा रही है कि ये विधायक आने वाले दिनों में इस्तीफा दे सकते हैं अपने पद से, जिसके बाद यूपी में 10 नहीं बल्कि 17 सीटों पर उपचुनाव हो सकता है। लेकिन दोस्तों, सवाल यहां पर यह उठता है कि क्या यह सब इतना आसान होने वाला है? क्या इन बागियों को बीजेपी के बदले में इनाम देने की स्थिति में है? दोस्तों, कहानी यह है कि बीजेपी अभी उस हालत में नहीं है कि इन बागियों को किसी भी तरह का कोई तोहफा दे पाए। दूसरी बात यह है कि अगर इन सिटिंग विधायकों को ही बीजेपी टिकट देती है तो इस बात की भी कोई गारंटी नहीं है कि यह बागी विधायक बीजेपी के टिकट पर चुनाव जीत जाएंगे। ऐसे में दोस्तों, अंदर की खबर यह निकल कर आ रही है कि बीजेपी की नजर विधान परिषद के चुनाव पर भी है। आगे अभी विधान परिषद की कुछ सीटों पर चुनाव होना है। बीजेपी विधान परिषद में भी अपना दबदबा कायम रखने के लिए इन विधायकों की मदद ले सकती है। ऐसे में अभी सपा के बागियों द्वारा इस्तीफा देने की परिस्थिति नहीं बन रही है।
दोस्तों, उधर सपा की ओर से भी विधानसभा अध्यक्ष को किसी भी तरह का कोई पत्र नहीं सौंपा गया है इन बागी विधायकों के खिलाफ। ऐसे में अभी ये बागी अपने विधायकी पद पर बने रह सकते हैं, लेकिन बागी विधायकों की जो मुलाकात बीजेपी नेताओं के साथ हुई है दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय में, उसको भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। अगर इस्तीफे की किसी भी तरह की स्थिति बनती है तो सात और सीटों पर चुनाव होना तय समझिए। और वो सीटें कौन-कौन सी हैं, ये बागी विधायक कहां-कहां से विधायक हैं, अगर ये इस्तीफा देते हैं तो कौन सी सीट खाली होगी, ये भी हम आपको बताने जा रहे हैं। पूजा पाल कौशाम्बी के चायल से विधायक हैं, विनोद चतुर्वेदी जालौन के कालपी से विधायक हैं, राकेश प्रताप सिंह अमेठी के गौरीगंज से विधायक हैं, राकेश पांडे अंबेडकर नगर के जलालपुर से विधायक हैं, अभय सिंह अयोध्या के गोसाईगंज से विधायक हैं। आशुतोष मौर्य की अगर हम बात करते हैं तो वो बदायूं से, जी हां, बदायूं के बिसौली से विधायक हैं। तो अगर इनका इस्तीफा होता है तो 10 सीटों के साथ साथ इन सीटों पर भी चुनाव हो सकता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों, अब सवाल एक और उठता है कि सपा की ओर से इन विधायकों के खिलाफ अभी तक कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया, उसको भी हम आपको समझाने जा रहे हैं, उसको भी समझिए। दरअसल दोस्तों, samajwadi party अपने बागी सात विधायकों पर कार्रवाई के मूड में दिखाई नहीं दे रही है और यही वजह है कि बगावत के छह महीने बाद भी उन पर दल बदल कानून के तहत कार्रवाई के लिए विधानसभा अध्यक्ष को कोई अर्जी नहीं सौंपी गई है, कोई अर्जी नहीं दी गई है। आखिर akhilesh yadav की रणनीति क्या है दोस्तों? दोस्तों, लोग कह रहे हैं कि यह akhilesh yadav की रणनीति का एक बड़ा हिस्सा है। कैसे? बागी विधायकों के सजातीय मतदाताओं की सहानुभूति हासिल करना भी एक बड़ा मकसद हो सकता है samajwadi party का। हालांकि सपा के कई नेता इस बात का दावा जरूर करते हैं कि बागी विधायकों के खिलाफ सबूत इकट्ठा किए जा रहे हैं ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई हो सके, उनको कहीं से भी राहत ना मिल सके। दोस्तों, akhilesh yadav की रणनीति इन विधायकों के सजातीय मतदाताओं को यह संदेश देने की है कि इन विधायकों के विश्वासघात करने के बावजूद पार्टी ने उनकी सदस्यता रद्द नहीं कराई और पार्टी ने बड़ा दिल दिखाया। सपा को उम्मीद है कि इसका फायदा अगले आगे आने वाले चुनावों में मिल सकता है uttar pradesh में। जाहिर है दोस्तों, उपचुनाव और उसके बाद विधानसभा चुनाव है। akhilesh yadav पूरे प्रदेश में एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे यूपी में सियासी हलचल काफी तेज होती जा रही है। देखना होगा कि सपा के बागी विधायकों की दिल्ली में बीजेपी नेताओं से जो मीटिंग हुई है, मुलाकात हुई है, उसके बाद कुछ बड़ी राजनीतिक तब्दीलियां देखने को मिलेंगी या फिर हर पार्टी अपनी अपनी चाल चलती हुई दिखाई देगी। बहुत शुक्रिया दोस्तों।